बात उन दिनों की है जब मेरी प्लास्टिक सरजनी में पोस्टिंग चल ले थे तो वहाँ पर जो हमारे सर के साथ एक असिस्टेंट रहते थे जो की नॉनमेडिकों थे लेकिन साथ में रहते रहते काफी ग्यान हो जाता है तो उनके एक वार उनका जो छोटा बेटा था आठ स साल नौ साल दस साल का रहा होगा तो उसकी जब तबीत खराब हुई तो उन्होंने उसको सेफ ट्राइज्वन इंजेक्शन लगा दिया परणाम यह हुआ कि एकदम हाइपर सेंस्टिविटी रियक्शन हुआ क्योंकि हम यूजली सेंस्टिविटी टेस्ट के बाद लगाना चाहिए लेकिन ग्यान की कमी के कारण उनको पता नहीं था क्योंकि उन्होंने सिर्फ उनके साथ ऐसे ही रहे और थोड़ा सा ग्यान पा लिया तो उसके बाद उनना तो उसके कारण अब उनको यह भी नहीं पता था कि एविल का इंजेक्शन यह लगाना चाहिए कुछ और क कुछ करना चाहिए आपको लेकर बस उसके बाद उनके हाथ पेर फूल गया फिर वो फटक से लेकर उसको दूसरे डोक्टर के पास गए काईम नीरवाई हॉस्पिटल में क्योंकि वो एक गाउं के रहने वाले थे फिर जब वो बहाँ पहुँचे तब तक उस बच्चे की और वो बताते हैं कि वो बच्चा अभी भी थोड़ा सा मेंटली रिटार्डेट है क्योंकि वहाँ पर उनको फिर ट्रीटमेंट डिया गया और इसने में उनको करीब दस वार गंटे लग गए थे जैसे कि उन्हों ने बताया तो इसलिए मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क कि बहुत से लोग के जाता है कि कुछ भी अपने आप से ही ट्रीटमेंट करना जाके मेडिकल से कुछ भी अपने आप से दिवाई ले लेना अनकौलिफाइड लोगों से दिवाई ले लेना पर कई बार अपने आप पर या अपने प्रियेजन के साथ आपको बहुत तकलिफ से गुजरना पड़ता है और मुसीबद में फस जाते हैं इसलिए हमेशा एक कौलिफाइड डॉक्टर को कॉंडट करके ही आपको ट्रीटमेंट लेना चाहिए इस तरह के मैं और केसे साब को शेयर करूंगा धन्यवाद